नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर राजेंद्र सर आप सभी का EKLAVYA AGRICULTURE ACADEMY में स्वागत करता हूं। आज एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर है और यह भी टॉपिक को जो इसका नाम है और जो इसकी क्रियाविधि है दोनों में बड़ा अंतर है, तो इसीलिए ये बड़ा कंफ्यूजिंग स्थिति बनेगी जब इस तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे, तो थोड़ा विशेष रूप से इस पर ध्यान रखिएगा। देखिए जैसा कि लिखा है टोमेटो फ्लू, ठीक है। अब ये टोमेटो फ्लू क्या है इसके बारे में हम लोग, क्योंकि हम लोग बहुत बर्ड फ्लू, स्वाइन फ्लू, ठीक है, तो देखिए एक नया फ्लू आया है टोमेटो फ्लू। अब ये टोमेटो फ्लू का संबंध किससे है? क्या ये पशुओं को प्रभावित करता है, मानवों को प्रभावित करता है या पक्षियों को प्रभावित करता है? यह हम लोग को जानना है, ठीक है। और यह एक ज्वलंत मुद्दा है, ठीक है, इस समय का करंट का बहुत बर्निंग इशू के रूप में देखा जा रहा है, तो इसलिए आज हम लोग इसके बारे में चर्चा करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे इसकी हकीकत क्या है। हमारी संस्थान के द्वारा टीए बैच के लिए ऑनलाइन हमारा बैच चल रहा है, उसमें जो भी छात्र आने वाले अपने इस विज्ञापन के लिए धीरे धीरे कुछ ना कुछ रोज करना चाह रहे हैं कि विज्ञापन तो कभी आएगा निकट भविष्य में, लेकिन हम अभी से कुछ ना कुछ अपना करता चलेंगे। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो आप हमारी संस्थान के द्वारा जुड़ करके अपने कार्य को आगे बढ़ा सकते हैं। इस, इसमें हम जो है मैथ, रीजनिंग, जीएस, हिंदी के साथ ही साथ एग्रीकल्चर भी लेके चल रहे हैं। तो इससे फायदा यह होगा आने वाले भविष्य में UPSSSC के द्वारा चाहे आपका पुलिस का ही विज्ञापन क्यों ना लिया जाए या, अ, पेट का एग्जाम का क्यों ना लिया जाए, तो उनमें सारे में जो है आपके मैथ है, रीजनिंग है, जीएस है, हिंदी है, कॉमन है। और एग्रीकल्चर वाले के बच्चों के लिए जब जो आएगा तो उसमें एग्रीकल्चर भी जुड़ेगा। तो इसलिए हम बर्निंग इशू को लेकर इसमें चल रहे हैं, इसलिए आप लोग इसका खूब अवलोकन करें, पीडीएफ को कलेक्ट करें और इसको देख करके नोट्स बनाने का प्रयास करिएगा। ये छोटा-छोटा वीडियो आपके लिए बड़ा लाभकारी सिद्ध होगा जब आप एग्जाम से गुजर रहे होंगे। तो उम्मीद है कि आप सभी लोग इसको एंजॉय करेंगे। आइए देखिए टोमेटो फ्लू। अब ये जो टोमेटो फ्लू है, अब ये जो हमारा टोमेटो फ्लू, देखिए ये ह्यूमन बीइंग पे इसका इंपैक्ट है। ये जो टोमेटो फ्लू है, नाम टोमेटो फ्लू है, ठीक है, क्रॉस के, के नाम है, लेकिन यह प्रभावित किसको कर रहा? मानव पे। हो क्या रहा है, मानव के शरीर में यह एक ऐसा फ्लू के रूप में बन रहा है।
देखने पर एक छोटे छोटे टमाटर की भांति एक दाने की तरह उभर जा रहा है, एकदम लाल सुर्ख बन जाता है। दूर से देखने पर ऐसे, देखने से ऐसे लगता है जैसे टमाटर, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, टोमेटो फ्लू। तो ये प्रभावित किसे कर रहा? ह्यूमन बीइंग को। हम लोग बर्ड फ्लू भी सुनते हैं, स्वाइन फ्लू भी सुनते हैं, लेकिन ये क्या है, टोमेटो फ्लू। तो टोमेटो फ्लू किसको प्रभावित करता है? ह्यूमन बीइंग को प्रभावित करता है। और क्या भारत में इसका प्रकोप देखने को मिला, तो इस सब के बारे में हम लोग जानकारी देखा। लिखा, हाल ही में केरल के कुछ हिस्से में, हाल ही में केरल के कुछ हिस्से हिस्सों में पांच वर्ष से कम, ये पांच वर्ष से कम आयु के बच्चों में टोमेटो फ्लू के संक्रमण का मामला दर्ज किया गया। इसका मतलब ये जो टोमेटो फ्लू है ये मानवों को प्रभावित करता है और उत्तर प्रदेश के केरल के केरल में सबसे अधिक इसका संक्रमण देखा गया। और यह संक्रमण जो देखा गया पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों में सबसे अधिक यह देखा गया। ठीक है, इसके अन्य बिंदुओं में लिखा है, इस रोग में रोगी के शरीर पर लाल फफोले आ जाने से धीरे धीरे बढ़कर एक सामान्य टमाटर के आकार के हो जाने के कारण इस ना, इसका नामकरण टोमेटो फ्लू किया गया। टोमेटो फ्लू काक्से काक्सैकी वायरस, ठीक है, काक्सैकी वायरस या ये ए सिक्सटीन, काक्सैकी वायरस ए सिक्सटीन के कारण होता है। तो हमसे पूछा जाएगा जो टोमेटो फ्लू का रोग का, टोमेटो फ्लू रोग का जो कारक है वो क्या है? क्या वो एच सिक्सटीन है या एच फाइव एन वन है या एच फाइव एन फाइव है? इस तरह से आपसे सवाल पूछा जाएगा। ठीक है, दूसरा लिखा है यह एंट्रोवायरस फैमिली से संबंधित है। एंट्रोवायरस क्या है? एंट्रोवायरस आरएनए वायरस का एक पुराना और महत्वपूर्ण समूह है। इसका मतलब यह आरएनए आरएनए से बना हुआ होता है। ठीक है, एंट्रोवायरस के लिए केवल मनुष्य ही में होस्ट या मेजबान या वाहक है। इसका मतलब जो एंट्रोवायरस का वाहक होता है वो कौन होता है? मानव स्वयं होता है। इसका मतलब ये टोमेटो फ्लू होने की संभावना किसमें रहेगी? मानवों में रहेगी। ठीक है, यह संक्रमण रोग, यह संक्रमण रोग आंतों के वायरस के कारण होता है जो वयस्कों में दुर्लभ होता है, क्योंकि उनके पास आमतौर पर इस वायरस से बचाव के लिए पर्याप्त प्रतिरक्षा प्रणाली होता है। मतलब जो यूथ होंगे उनकी जो शारीरिक जो प्रतिरोधक क्षमता होता है ज्यादा होता है, इसलिए यूथ में यह जो है हानिकारक प्रभाव नहीं डाल पाता। लेकिन जो हमारे देश जो नवजात होते हैं, पांच वर्ष से कम की उम्र होते हैं, उनके शरीर की जो प्रतिरोधक क्षमता होती है वो कम होती है तुलनात्मक रूप से, इसलिए इनमें जो है ये नुकसान पहुंचाता है। टोमेटो फ्लू अत्यधिक संक्रामक है और बच्चों द्वारा टोमेटो फ्लू के संपर्क में आने का खतरा बढ़ जाता है।
यदि बच्चों में टोमेटो फ्लू के प्रकोप को नियंत्रित नहीं किया गया तो वयस्कों में भी यह फैल सकता है और इसके संचरण से गंभीर परिणाम उपज सकते हैं। टोमेटो फ्लू वाले बच्चों में देखे जाने वाले प्राथमिक लक्षण चिकनगुनिया के समान है। ठीक है, तो टोमेटो फ्लू का जो प्राथमिक लक्षण है वो चिकनगुनिया के समान है, जिसमें तेज बुखार, चकत्ते और जोड़ों में तेज दर्द शामिल है। ठीक है, अन्य वायरल संक्रमणों की तरह इसमें थकान, मिचल, मितली, उल्टी, दस्त, निर्जलीकरण, जोड़ों की सूजन, शरीर में दर्द और सामान्य इन्फ्लुएंजा जैसे लक्षण देखे गए हैं। ऐसे लक्षण डेंगू में भी पाए गए हैं। ठीक है, तो यह एक तरह से इस रोग के बारे में एक जानकारी है और इस जानकारी के माध्यम से आप अपने आप को बहुत अपने आप को देखिए, उसी से संबंधित हमने आपके सामने कुछ प्रश्न रखे हैं और हमें उम्मीद है कि आप सभी लोग अपने इन प्रश्नों का उत्तर अपने कमेंट के माध्यम से जरूर देंगे। हमारी संस्था EKLAVYA AGRICULTURE ACADEMY के द्वारा यूपी कैटेट बीएचयू जेआरएफ के लिए हमारा बैच प्रारंभ हो चुका है। यूजी का भी बैच ऑनलाइन हम प्रारंभ कर रहे हैं। हमारा टीए का बैच, संस्थान के द्वारा टीए का बैच प्रगति पर है और टीए का ऑनलाइन बैच हमारा और आपका जो एफओ का बैच है वो भी हमारा चल रहा है। तो इन सभी बैचों से आप सभी को यदि जुड़ना है तो आप सभी का स्वागत है। देखिए, ये महत्वपूर्ण प्रश्नों का जवाब आप सभी लोगों को अपने कमेंट के माध्यम से जरूर देना है और आप लोग सवालों का जवाब देते रहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं हर वीडियो के माध्यम से हमें कुछ ना कुछ आपको सिखाना हमारा उद्देश्य है। इसलिए यदि आप इन प्रश्नों का जवाब नहीं देंगे, इसका मतलब आप उससे कुछ सीखना नहीं चाह रहे। और शिक्षा एक ऐसी चीज है, बूंद बूंद से घड़ा भरता है। हम उन्हीं बूंद ड्रॉप बाय ड्रॉप आपके पास कुछ ऐसे ज्वलंत मुद्दे पहुंचाने चाह रहे हैं जो सामान्यतः नोट्स के रूप में मिलना मुश्किल होगा, लेकिन ये छोटे-छोटे के माध्यम से आप इसको कलेक्ट करेंगे तो आपकी डायरी में एक बहुत अच्छा कलेक्शन देखने को मिल सकता है। इसलिए आप इन सभी प्रश्नों का जवाब दीजिए। देखिए, पहला है बर्ड फ्लू रोग का कारक। नाम सुने हैं, अब आप बताइएगा। बर्ड फ्लू से प्रभावित होने वाले प्रमुख पक्षी, इससे कौन होता है ये भी आपको बताना है। स्वाइन फ्लू रोग का कारक क्या है ये आप बताएंगे। स्वाइन फ्लू से प्रभावित पशु कौन से हैं ये आपको बताना है। FMD, FMD, foot and mouth disease, खुरपका तथा मुंहपका रोग का कारक है। खुरपका तथा मुंहपका रोग से प्रभावित पशु कौन है? उसके बाद है एफएमडी किस पशु का घातक बीमारी है। आप सभी को से हमारी रिक्वेस्ट है कि इन सभी प्रश्नों का जवाब जरूर दीजिएगा, क्योंकि इन सभी प्रश्नों के बारे में आपसे बार-बार कहीं ना कहीं प्रश्न के रूप में आता है।
ये हमारा संस्था के द्वारा चलाए जा रहे वर्तमान के कोर्स है। हमारा एमएससी का भी कोर्स प्रारंभ हो चुका है, हमारा यूजी का कोर्स अतिशीघ्र लॉन्च होने वाला है, हमारा एफओ का बैच प्रगति पर है और हमारा टीए का बैच भी ऑनलाइन चल रहा है। आप सभी को इन सभी बैचों से जुड़ने के लिए आप हमारे दिए गए इस मोबाइल नंबर पर संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।